लॉ ऑफ इक्विवेलेंस पढ़ा रहा था और मैंने एक सवाल कराया था लास्ट, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस से सवाल कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। देखो इसके भी कई वेरिएशंस हो सकते हैं। मैंने बोला है कि इक्विवेलेंट कंसेप्ट का फायदा यह है कि रिएक्शन को बैलेंस करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, कोई भी ज़रूरत नहीं है रिएक्शन को बैलेंस करने की। इस, इस पर बेस्ड कुछ सवाल हैं जिनको हम करेंगे, खास करके टाइट्रेशंस में आपने देखा होगा कई बार, ठीक है ना। पर कोई नहीं, अभी देखते हैं। जैसे मान लो अपने पास है S two C O three और साथ में मैंने इसको एन ओ एच से रिएक्ट करा दिया, एसिड बेस्ड रिएक्शन लेके चल रहा हूँ, ठीक है ना। रेडॉक्स वाले तो लेके चलूँगा ही जब, अ, रेडॉक्स चैप्टर में आ जाएंगे, पर यहाँ पर सब लोग देखेंगे, मैं कुछ समझाना चाह रहा हूँ। <clears throat> इससे मतलब नहीं कि प्रोडक्ट क्या है। Even if you don't know the product still you can solve and apply stoichiometry between these two, ठीक है ना। मान लो इसने बोल दिया है कि इसका एम वन था पॉइंट टू मोलर और वॉल्यूम था हंड्रेड एम एल। देखो आप एसिड बेस्ड टाइट्रेशन करा रहे थे, एसिड बेस्ड टाइट्रेशन में आपने क्या किया, इसके मोलैरिटी ले ली पॉइंट टू और इसका वॉल्यूम है हंड्रेड एम एल। तो <clears throat> इसकी, अ, इसकी नॉर्मेलिटी एन टू आपको नहीं पता है, ठीक है ना, और वॉल्यूम पता है कि इसका दो सौ एम एल लगा, वॉल्यूम दो सौ एम एल लगा। सब लोग देखेंगे ध्यान से, समझना। तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि बताओ कि इसकी नॉर्मेलिटी कितनी थी या बताओ कि इसके वॉल्यूम कितनी थी। ऐसे वाले सवाल जो हम वहाँ कर रहे थे मोल मोल एनालिसिस से, अब हम डायरेक्टली कर सकते हैं, ठीक है ना। हम, और उसने बोला कि कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन हुआ, क्या हुआ है, कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन, कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है ना। तो अब मुझे बताओ क्या हम बोल सकते हैं कि at the end point, end point पर मतलब जब रिएक्शन कंप्लीट हो गई, बोलो है ना, at the end point number of equivalents of carbonic acid must be equals to number of equivalents of N O H. क्या ये बात समझ आ रही है बताओ, ठीक है ना, है कि नहीं, है कि नहीं? हाँ, तो इक्विवेलेंट्स कैसे निकालते हैं, एक तो फॉर्मूला होता है नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम, बोलो है कि नहीं, normality into volume in litre, बोलो है कि नहीं, this should be equals to normality into volume in litre of N O H. बोलो इतनी बात तो समझ आ रही होगी, बोलो इतनी बात समझ आ रही है, है ना। अच्छा, पहले की नॉर्मेलिटी तो नहीं पता है मुझे, मोलैरिटी पता है, पहले की मोलैरिटी है, तो एन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे, this will be M one into two, समझ रहे होगे, इंटू we one, litre में हो या एम एल में हो, अगर इसको एम एल में रख दिया तो इसको भी एम एल में रख सकते हैं, बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, समझ आ रहा है तो बताओ, ठीक है।
मोलारिटी
इसकी मोलैरिटी मुझे पता है पॉइंट टू है, ये हो गया टू, और वॉल्यूम पता है सौ है, एंड पॉइंट पर कभी भी ये लगा सकते हैं, ठीक है ना। एन टू पता लगाना था और वॉल्यूम कितना दिया है दो सौ एम एल में, तो ये कितना हो जाएगा, दो से दो उड़ा दो, सौ से सौ उड़ा दो, ठीक है ना। तो नॉर्मेलिटी कितनी आ जाएगी, पॉइंट टू ही आ जाएगी, बोलो है ना, बोलो है ना। So this is normality of N O H, normality of N O H solution. इतनी बात समझ आ रही क्या? तो नॉर्मेलिटी मिल गई तो मोलैरिटी भी पूछता तो बता देते हैं, and molarity of N O H solution पूछता, molarity of N O H solution पूछता तो क्या करना था, नॉर्मेलिटी को एन फैक्टर से डिवाइड करना होता है, है ना, और इसका एन फैक्टर भी वन ही है ना, तो पॉइंट टू ही मोलर आएगा, बोलो पॉइंट टू ही मोलर आएगा। ये समझ आया तो बताओ ज़रा, ये समझ आया तो बताओ, अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये बात तो आपको समझ आ रही होंगी। इस तरह के कई सारे और भी क्वेश्चंस हो सकते हैं। मैं कह रहा हूँ कि अगर आप, अ, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस जानते हैं तो बिना रिएक्शन को बैलेंस किए भी सवाल हमसे सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली इसमें बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जैसे मान लो S three P O four है और साथ में आपने के ओ एच लिया है और मैंने लिख दिया है कि आपने K three K two H P O four बनाया, K two H P O four बनाया है और एच टू ओ बनाया। ये रिएक्शन नहीं बैलेंस है, दिस इज नॉट बैलेंस्ड, है ना, दिस इज नॉट बैलेंस्ड, ठीक है ना। इसमें बताया गया कि इसके, ठीक है ना, एक्स ग्राम को यूज़ किया गया है, <clears throat> ठीक है ना, यूज़ किया गया है इसको और टाइट्रेट कराया गया है पॉइंट टू मोलर के ओ एच से, जिसका पाँच सौ एम एल यूज़ हुआ, जिसका पाँच सौ एम एल यूज़ हुआ, है ना। तो ये मास कितना था ये बताना है, ये मास कितना था ये बताना है, ठीक है ना। रिएक्शन अनबैलेंस है, हम चाहते तो बैलेंस भी कर सकते थे, लेकिन मैं लॉ ऑफ इक्विवेलेंस लगा रहा हूँ, यूजिंग लॉ ऑफ इक्विवेलेंस, है ना। एंड पॉइंट पर जब ये टाइट्रेशन हो गया होगा ना, जब ये टाइट्रेशन हो गया तो हम बोल सकते हैं कि number of equivalents of S three P O four will be equal to number of equivalents of K O H. बोलो, लिख सकते हैं ना। अब नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स, अब इस बार मुझे मास के टर्म में बात करनी है, मास के टर्म में तो मोल्स इंटू एन फैक्टर लगा देते हैं, मोल्स इंटू एन फैक्टर लगा देते हैं। अब बताओ S three P O four का एन फैक्टर कितना है यहाँ पर, यहाँ पर इस रिएक्शन में N factor of S three P O four कितना है, बोलो टू। इस मैंने बोला था ना सॉल्ट को देखो एसिड को देखो, बोला था ना सॉल्ट को देखो और एसिड को देखो, सबको समझ आ रहा है क्या? इसने दो एच प्लस दिए हैं, दो एच प्लस दिए हैं तो है ना यहाँ पर टू है, और इसका इक्विवेलेंस कैसे निकाल दूंगा, normality into volume in litre से। बोलो हाँ कि ना, बोलो हाँ कि ना, क्योंकि नॉर्मेलिटी मोलारिटी दिखे में था, समझ आ रहा है क्या? ओके, तो number of moles of S three P O four जो अननोन था वो निकल के आ जाएगा। देखो नॉर्मेलिटी कैसे निकालूंगा इसका, molarity into N factor, molarity into N factor और इंटू वॉल्यूम इन लीटर।
N factor one है।
कुछ समझ आ रहा है तो बताओ, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा number of moles of S three P O four into two and this is equal to molarity कितना दिया है पॉइंट टू, वॉल्यूम लीटर में होना चाहिए पर ये ध्यान रखना क्योंकि आप इक्विवेलेंट से इक्विवेलेंट निकाल रहे हो तो मोल से मोल निकाल रहे हो, है कि नहीं। एन फैक्टर कितना होता है यहाँ पर, इसका वन ही है, के ओ एच का तो एन फैक्टर वन है ना, और वॉल्यूम लीटर में कितना है, हाफ लीटर, समझ रहे हो। तो ये हो गया पॉइंट वन, इधर राइट में आ जाएगा पॉइंट वन, बोलो राइट में तो पॉइंट वन आ रहा है ना, ये सब सॉल्व होके, ये सब सॉल्व होके पॉइंट वन दिख गया तो बताओ, नहीं दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा है ना, पॉइंट वन, क्योंकि ये पाँच सौ से दो बार में जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से number of moles of S three P O four कितना आ जाएगा, पॉइंट वन का भी आधा which is point zero five, बोलो बोलो। तो mass of S three P O four निकाल दिया मैंने, कैसे, moles of S three P O four को मल्टीप्लाई कर दिया, किससे मल्टीप्लाई कर दिया, किससे मल्टीप्लाई कर दिया, molar mass, molar mass ninety eight होता है, point zero five into ninety eight कितना आ गया ये, फोर पॉइंट नाइन ग्राम। क्या ये सवाल समझ आ गया? कहाँ पर कहाँ पर सेकंड स्टेप ये तो तुझे क्या लग रहा है नंबर ऑफ इक्विवेलेंट का क्या फॉर्मूला होता है, मोल्स इंटू एन फैक्टर। हाँ ये भी फॉर्मूला होता है। जब मास में जाना है तो ये लगाओ ना, यहाँ एन वन we one क्यों लगाऊँगा, वॉल्यूम दिया है क्या, चूतिया है क्या, इसका लिया ना S three P O four का जब बात हो रही तो, है हाँ हर रिएक्शन में फिक्स होता है क्या रे, रिएक्शन में फिक्स होता है क्या, रिएक्शन में फिक्स होता है क्या चूजे? हाँ सॉल्ट को देखना कितने एच प्लस लूज किया इसने, अबे यहाँ से वहाँ जाकर के देख कितने एच प्लस लूज किया है, अबे यहाँ से वहाँ जाके देख कितने एच प्लस लूज किया है।
दो एच प्लस सभी
सब सिखाने के बाद भी ना ऐसा ही कर ले तू। फोटो लो, फोटो लो जल्दी। मेटल है अननोन, ऑक्सीजन से रिएक्ट करा और उसने अपना ऑक्साइड बना लिया एमओ टाइप का, है ना, एमओ टाइप का, ठीक है। अगर इसका एक्स ग्राम है और इसका वाई ग्राम है तो calculate equivalent mass of metal. देखा कुछ तो बता जिंदगी।
Equivalent mass of metal.
हो, हो गया ना। हाँ सिर्फ एक जगह चेंजेस आने वाले हैं। हाँ यहाँ एट आ जाना था और यहाँ वन आ जाना था, बिल्कुल सही। आपको यही करना था, equivalent mass of number of equivalents of metal should be equals to number of equivalents of Oxygen, है कि नहीं?
Oxygen.
हाँ सिर्फ इक्विवेलेंट मास ऑफ ऑक्सीजन आ जाएगा यहाँ पर। खैर ये सब कुछ मैंने बता ही दिया है। अच्छा अगर बाई चांस इस सवाल को ऐसे चेंज करके ये लिख देते हैं एक्स और वाई मिल गए, बोलो अब क्या चेंजेस आएँगे, समझ रहे हो ना?
X plus Y. Y आ जाएगा, एक्स माइनस
हाँ अब क्या चेंज आएगा बताओ, X upon equivalent mass of metal, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो, है ना, will be equals to Y upon eight, समझ गए हो तो बताओ, Y upon eight, because equivalent mass of oxygen is आठ ना, बत्तीस बटे चार, बत्तीस बटे चार, समझ रहे हो, एन फैक्टर चार होता है, ठीक है ना। तो अब आपको इक्विवेलेंट मास ऑफ मेटल निकालना था, कितना हो जाएगा ये 8 टाइम्स एक्स अपॉन वाई, ये हो जाएगा। ये चेंजेस समझ आने चाहिए आपको, ठीक है ना। ओके, यहाँ पर अगर हम निकालें तो equivalent mass of metal should be equals to equivalent mass of, sorry, number of equivalents of hydrogen, ठीक है ना। Number of equivalents of metal should be equals to number of equivalents of hydrogen. मैं कब से इक्विवेलेंट मास बोल रहा था, सॉरी। ये हो जाएगा given mass upon equivalent mass, given mass upon equivalent mass, किसका, मेटल का। This should be equals to Y minus X upon equivalent mass of hydrogen. Hydrogen का इक्विवेलेंट मास कितना होता है, हाइड्रोजन का इक्विवेलेंट मास कितना होता है, one, two by two, two by two, one, है ना। तो X upon equivalent mass of metal should be equals to, should be equals to Y minus X upon 1। So equivalent mass of metal अगर निकालें तो ये हो जाएगा X upon Y minus X, सही है ना, सबको समझ आ गया।
Y Y upon X.
हाँ, तो ऐ-, ऐसे क्वेश्चंस भी खूब पूछे गए हैं। तो लॉ ऑफ इक्विवेलेंस पढ़ाने का एक यही फायदा होना चाहिए जो आपको समझ भी आ रहा होगा, ठीक है ना। एक बार फोटो लेना। Number of equivalents of, number of equivalents of किसका, मोहर सॉल्ट, है ना। खैर समझ गए हो ना, मोहर सॉल्ट में actually F E two plus का ही तो है। क्या फॉर्मूला होता है, F E S O four dot N H four whole twice S O four dot six S two. याद आ रहा है क्या, बोलो। तो तुम अपने पूरे केमिकल रिएक्शन को लैब मैनुअल में आज ही देख लेना। तुमने सिर्फ एफ ई टू प्लस को changing into F E three plus किया है। तुमने फाइनल रिएक्शन तक आने के लिए क्या किया था, F E two plus changing into F E three plus किया, अलग से अमोनियम सल्फेट बनाया था, अलग से वाटर आया था, और एच टू एस ओ फोर से एच टू एस ओ फोर आएगा। खैर ये सब किया है, वो सब भी बैलेंसिंग सिखा दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, रेडॉक्स में वो सब करना ही है। खैर मैं यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ बताओ, N one into V one should be equals to N two into V two. अब तो समझ आ रहा होगा, अगर ये एम एल में तो ये भी एम एल में रहने दो, ठीक है ना। अब मुझे बताओ एन वन की जगह पर मुझे एम निकालना है, Into N factor इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं।
Into N factor.
ये सब किसके लिए लिखा है मैंने, के एम एन ओ फोर के लिए, और ये सब किसके लिए लिखा है, मोहर्स के लिए, मोहर सॉल्ट के लिए। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? तो एम मोलैरिटी इसकी नहीं है पता, उसको एम बोला, एन फैक्टर लेकिन मैंने निकाल लिया था, कितना है 5, और वॉल्यूम कितना है 100।
Five. पाँच सौ M L.
कुछ तो समझ आ रहा होगा यार, पॉइंट टू इंटू तीन सौ है ना, और एन फैक्टर आ, वो नॉर्मेलिटी दिया ही है तो एन फैक्टर की क्या जरूरत है।
Volume. N factor.
अरे जब उधर नॉर्मेलिटी ही दे दिया तो क्या जरूरत है। हाँ मोलैरिटी देता तो तब जरूरत पड़ती, बोलो है कि नहीं।
तब एन फैक्टर की जरूरत पड़ता मल्टीप्लाई करने
हाँ अच्छा, एफ ई टू प्लस के लिए तो मोलैरिटी नॉर्मेलिटी दोनों एक ही है, मोलैरिटी नॉर्मेलिटी दोनों एक ही है, है ना। जाओ उधर बोल रहे तो, है ना, मोलैरिटी नॉर्मेलिटी दोनों तो एक ही है ना एफ ई टू प्लस के लिए, एन फैक्टर 1 है, ठीक है। तो अब यहां से आपने क्या निकाल लिया, अननोन कंसंट्रेशन निकाल लिया ना, कितना हो जाएगा पॉइंट टू इंटू तीन सौ बटे में पाँच सौ, बोलो है ना,
by zero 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 cancel six point six by five.
Point one two आ जाएगा, वन टू मोल्स पर लीटर आ जाएगा, आ गया नहीं है, ठीक है। अच्छा अगर वो पूछता कि calculate the strength, calculate the strength of K M N O four solution, याद है, याद है ऐसा कुछ भी पढ़ाया मैंने,
Strength of solution
स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है? स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है बोलो रे,
Mass of solute in a 1 liter of solution. हाँ।
है ना? स्ट्रेंथ क्या बताता है? स्ट्रेंथ क्या है भाई? Mass of solute per litre of solution. Molarity क्या बताता है? Moles of solute per litre of solution. नहीं आ रहा है समझ गधों को।
Moles of solute
हाँ हाँ, यूनिट क्या होती है? यूनिट क्या होती है? ग्राम पर लीटर। अच्छा, जिनको नहीं समझ आ रहा डोंट वरी, ये चीजें कंसंट्रेशन टर्म्स नाम के टॉपिक में पढ़ाया जाता है, है ना? कहाँ पढ़ाया जाता है? कंसंट्रेशन टर्म, जो कि पागल इंसान तो मैं ही हूँ ना, कितनी बार भी पढ़ा दूं फिर भी नहीं सीखेंगे, है ना? सोल्यूशन चैप्टर में कंसंट्रेशन टर्म्स पढ़ाया है, पढ़ाया नहीं पढ़ाया है? हाँ, बाकी, बाकी जगह ना, बाकी कहीं पे भी ये क्रैश कोर्स वगैरह चल रहा होगा ना, पता कर लेना वो कहाँ पढ़ाते हैं, वो कहाँ पढ़ाते हैं कंसंट्रेशन टर्म, बेसिक कंसेप्ट में ही पढ़ाते हैं कंसंट्रेशन टर्म। और सवाल जब भी मिलेंगे किसी भी मॉड्यूल में, किसी भी पैकेज में, तो भाई एक ही साथ मिलेंगे सम बेसिक कंसेप्ट में। खैर उससे मतलब नहीं है। स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है देखो समझना जरा, मोलैरिटी क्या बताता है? मोल्स पर लीटर। समझना, मोलैरिटी क्या बताता है? मोल्स पर लीटर, कि एक लीटर में कितने मोल्स हैं। और स्ट्रेंथ क्या बताता है? मास पर लीटर। बोलो है कि नहीं, बोलो है कि नहीं? तो अगर मुझे मोल्स पर लीटर पता है, मतलब अगर मुझे मोलैरिटी पता है, तो मास पर लीटर निकालने के लिए क्या मुझे मोलर मास से मल्टीप्लाई नहीं कर देना चाहिए? क्योंकि मोल्स में मोलर मास से मल्टीप्लाई करो तो स्ट्रेंथ मिलेगा। नहीं आया समझ, नहीं आया ना समझ, फिर से समझो।
molar
मोलैरिटी क्या देता है? मोलैरिटी क्या देता है? Moles in 1 litre.
moles in 1 liter.
तो अगर आपको मोलैरिटी पता है, जैसे मैंने बोल दिया 2 मोलर सोल्यूशन है, क्या बोल दिया? 2 मोलर, तो इसका मतलब है 2 मोल थे 1 लीटर में।
हाँ।
आ, हमें क्या निकालना है? स्ट्रेंथ।
स्ट्रेंथ
तो स्ट्रेंथ का मतलब मास 1 लीटर में कितना, ये निकालना है। तो जब तुम्हें मोल्स पता है 1 लीटर के अंदर, तो मास भी पता चल जाएगा, मोलर मास से बस मल्टीप्लाई ही तो करोगे,
मोलर मास से मल्टीप्लाई कर देंगे।
है कि नहीं? तो क्या मैं बोल सकता हूं कि strength is nothing but molarity into molar mass of solute, into molar mass of solute. नहीं आया क्या समझ,
Molar mass of
है ना? क्योंकि मोलैरिटी बताया था मोल्स पर लीटर। यूनिट वाइज आप चेक कर सकते हो, आप यूनिट वाइज चेक कर सकते हो, आप यूनिट एंड डायमेंशन से चेक कर सकते हो। देखना जरा, बताओ मोलैरिटी की यूनिट क्या होती है? मोल्स पर लीटर। बोलो मोलर मास की यूनिट क्या होती है? ग्राम मोलर मास की यूनिट क्या होती है? ग्राम पर मोल। तो पर मोल से मोल खत्म, बताओ क्या मिल रहा है? ग्राम पर लीटर मिला।
यूनिट है।
और ग्राम पर लीटर ही क्या होता है? स्ट्रेंथ। नहीं आया ना समझ? दिमाग रखो आईआईटीएन और डॉक्टर की तरह, तब जाकर के चलेगा, है ना? कोई भी ना यूनिट एंड डायमेंशन चैप्टर को तुम लोग बड़े हल्के में लेते हो। मुझे कोई अननोन सा क्वेश्चन लगता है ना, तो मैं यूनिट डायमेंशन से टैली कर लेता हूँ कि कैसे कौन सा डेटा यूज होगा, कैसे कौन सा डेटा यूज होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाया करो, ठीक है। मोलैरिटी, मोलैरिटी कितनी थी इसकी बताओ? 0.12 है ना। KMnO4 का मोलर मास किसको पता है? KMnO4 का मोलर मास 158।
चेक कर लेना एक बार 158 है भी या नहीं है। मैंगनीज का कितना होता है?
Manganese.
Okay, तो पॉइंट वन टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये जो भी आ जाएगा ये आंसर हो जाएगा। क्या ये सबको समझ आया रेडॉक्स टाइट्रेशन से रिलेटेड सवाल? इसको रेडॉक्स टाइट्रेशन बोलते हैं और ये चीज हम लोग वैसे भी पढ़ेंगे रेडॉक्स नाम के चैप्टर में, रेडॉक्स नाम के, लेकिन लॉ ऑफ इक्विवेलेंस पढ़ाया है तो मैंने आपको रिलेट कर दिया कि आपने ट्वेल्थ के लैब मैनुअल्स में भी ऐसा कुछ लिखा है। अब उन लैब मैनुअल्स के ना न्यूमेरिकल्स को और कैलकुलेशन को आप रीड करोगे तो आप खुद भी रिलेट कर पाओगे, खुद भी समझ पाओगे अगर उनको आप रीड करोगे तो। कॉपी करो पेज नंबर, ठीक है ना। पीओएससी, पीओएससी के बारे में सबने सुना होगा, मैंने कई बार नाम लिया इसका। वो है principle of atom conservation,
Principle of atom conservation.
Principle of atom conservation. हाँ, ये प्रिंसिपल ऑफ एटम कंजर्वेशन क्या है? वही है जो हम पहले से भी जानते हैं। Law of conservation of mass सभी लोग जानते हैं, जानते हैं सभी लोग law of conservation of mass, ठीक है ना, कि भाई नेट रिएक्टेंट की तरफ और नेट प्रोडक्ट की तरफ मास जो है वो कांस्टेंट रहेगा, है कि नहीं?
दोनों तरफ मास बराबर
समझ आ रही क्या बोल रहा हूं मैं? प्रिंसिपल ऑफ एटम कंजर्वेशन क्या बोलता है? देखो कि किसी भी रिएक्शन में क्या है, नेट रिएक्टेंट का मास और नेट प्रोडक्ट का मास कंजर्व्ड रहेगा। यार जब नेट रिएक्टेंट का टोटल मास और नेट प्रोडक्ट का टोटल मास कंजर्व्ड है तो इसका मतलब कि रिएक्टेंट साइड में जितने टोटल एटम रहे होंगे वही एटम प्रोडक्ट उतने ही एटम्स प्रोडक्ट की तरफ रहे होंगे, because atoms का नंबर चेंज नहीं कर सकता ना रिएक्शन में, ना घट सकता है ना बढ़ सकता है, क्योंकि एटम का नंबर चेंज हो रहा है, इसका मतलब है कि मास भी चेंज हो रहा है।
उधर भी प्रोडक्ट बढ़ सकता है।
तो कहने का मतलब है it is based on law of conservation of mass, it is based on, it is based on, it is based on law of conservation of mass, it is based on law of conservation of mass. क्या इतनी बात समझ आ रही है क्या? It is based on law of conservation of mass, it is based on law of conservation of mass, है ना। और इसका क्या मतलब है कि total mass of reactant, total mass of reactant must be same as, must be equal to total mass of product. क्या इतनी बात समझ आ रही है? टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट बताओ ना, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी समझ सकते हैं कि total atoms, total atoms On reactant side, of reactant side या on reactant side, on reactant side, या ऐसे लिख लो, number of atoms on the reactant side, ऐसे
Of reactant. Total number of number of atoms of reactants
है ना। देखो ध्यान से, है ना, टोटल एटम अगर रिएक्टेंट साइड हम देखें और प्रोडक्ट साइड देखें तो वो सेम होना चाहिए, तभी तो मास कंजर्व होगा। चलो खैर देखो मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर एक रिएक्शन लिख दिया, के सी एल ओ थ्री को हीट कर दिया और ये बदल गया के सी एल में और ओ टू में। ये रिएक्शन फिलहाल बैलेंस तो नहीं है, ये रिएक्शन फिलहाल बैलेंस तो नहीं है, बोलो क्या ये बैलेंस है? अनबैलेंस रिएक्शन है? नहीं, it is not balance, it is unbalanced reaction. But one thing which I know is that, ठीक है ना, कि यार रिएक्टेंट साइड का टोटल मास और प्रोडक्ट साइड का टोटल मास बराबर आना चाहिए, है ना। सभी को पता है कि बैलेंस करने के बाद कोएफिशिएंट क्या आएगा, मैं कोएफिशिएंट नहीं बताना चाह रहा हूं। पीओएसी का भी एडवांटेज यही है कि या तो आपको कंप्लीट रिएक्शन नहीं पता है, या फिर आपको, अ, या फिर आपको रिएक्शन बैलेंस करना नहीं आ रहा है, तो वहां पीओएससी लगा दो, सवाल सॉल्व होना ही होना है।
पर पीओएससी लगाना आना चाहिए, पीओएससी लगाना आना चाहिए। सब लोग देखेंगे क्या कहता है ये पीओएससी, ठीक है ना। मैं ये बोल रहा हूं कि कई बार ये होता है ना कि आपने अपने रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में को बनाने के लिए, ठीक है ना, नंबर ऑफ रिएक्शंस करें, नंबर ऑफ रिएक्शंस कराएं, ठीक है ना, ये डाल दिया, वो डाल दिया, ये डाल दिया, वो डाल दिया और फाइनली प्रोडक्ट। ये बीच की बातें मुझे नहीं पता है, ये बीच की बातें मुझे नहीं पता है, क्या डाला, कैसे डाला, क्यों डाला, ठीक है ना। पर ये पता है कि रिएक्टेंट ये था और प्रोडक्ट ये था, तब भी आप पीओएससी सही से लगा सकते हो, तब भी आप पीओएससी सही से लगा सकते हो, बीच की चीजें नहीं भी पता है तो, ठीक है ना। देखते हैं जरा पीओएससी क्या बोलता है। आप हर एक एटम को कंजर्व करोगे, क्या करोगे, हर एक एटम को कंजर्व करोगे। मैं ये बोल रहा हूं कि पीओएससी लगा रहा हूं मैं पोटेशियम पर, किस पर लगा रहा हूं बताओ, पीओएससी किस पर लगा रहा हूं मैं, पोटेशियम पर, पोटेशियम एटम पर, पोटेशियम एटम पर लगा रहा हूं। सब लोग देखें, के पर लगा रहा हूं। अच्छा मुझे बताओ, अगर मैं पूछूं कि रिएक्टेंट साइड कितने नंबर ऑफ पोटेशियम एटम है, तो बोलोगे सर जितने मोल्स ऑफ पोटेशियम क्लोरेट होंगे ना, जितने मोल्स ऑफ पोटेशियम क्लोरेट होंगे ना, उतने ही मोल्स ऑफ पोटेशियम एटम होंगे। बोलो हाँ कि ना, बोलो हाँ कि ना, क्योंकि वन इस टू वन का रेशियो है।
KCl में
आपको याद हो कि मॉलिक्यूल के मोल्स पता है तो एटॉमिसिटी टाइम्स मल्टीप्लाई करने पर एटम्स के मोल्स मिल जाते हैं। याद है ये बात, याद है? हाँ, तो I can say, हाँ मैं ये बोल सकता हूँ कि देखना, हाँ पीओएससी लगा रहा हूँ मैं इस पर, तो ये बोलूँगा कि रिएक्टेंट साइड में पोटेशियम कहाँ था, इसमें था, और किस में था, इसमें था, प्रोडक्ट साइड में, इसमें तो नहीं था ना, तो इसकी कोई ज़रूरत है भी नहीं, ठीक है ना। देखना, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि number of moles of K C L O three into one, ये क्या बता रहा हूँ मैं, बताओ ये क्या बता रहा हूँ मैं, बता रहा हूँ मोल्स ऑफ, मैं बता रहा हूँ moles of potassium in K C L O three, ठीक है ना।
potassium KClO3
और moles of potassium in K C L कितने होंगे, N K C L into one, यहाँ से भी यही होगा। बोलो मैंने क्या किया बताओ, किसको कंजर्व किया, मैंने पोटेशियम एटम को कंजर्व किया।
ये एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करेंगे।
हाँ बोलो, पोटेशियम को कंजर्व किया है, बोलो हाँ या ना। अच्छा अब देखते हैं, सबको ये पहले लगाना आना चाहिए, उसके बाद अपने आप समझ आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखो पीओएससी, अब मैं लगा रहा हूँ क्लोरीन एटम्स पर, किस पर लगा रहा हूँ, क्लोरीन एटम पर, क्लोरीन एटम पर। क्लोरीन कहाँ का है, यहाँ पर, और कहाँ पर, यहाँ पर। तो यहाँ से भी ये समझ आ रहा है कि number of moles of K C L O three into one, ये क्या दे रहा है, number of moles of chlorine atom on the reactant side, ये क्या दे रहा है, number of moles of chlorine on the reactant side. और प्रोडक्ट साइड में number of moles of chlorine atom कितने हैं, तो number of moles of K C L into one, ये भी समझ आया तो बताओ, ये भी समझ आया तो बताओ, है ना। क्या ये दो इक्वेशन बता रहे हैं कि अल्टीमेटली जब रिएक्शन बैलेंस आउट हो जाएगी तो इसका कोएफिशिएंट और इसका कोएफिशिएंट सेम आने वाला है, क्या ये दोनों इक्वेशन यही तो बता रहे हैं आपसे, बोलो है कि नहीं, कि रिएक्शन बैलेंस हो जाएगी तो इसका कोएफिशिएंट इसका कोएफिशिएंट सेम आएगा, यही तो बता रहे हैं, ठीक है ना। एनीवेज अब लगाते हैं, अ, POSC on oxygen atom, POSC on oxygen atom. अब हम किसको कंजर्व कर रहे हैं बताओ, ऑक्सीजन को। कहाँ कहाँ है, रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड।
KClO3 में O2 में
तो रिएक्टेंट साइड में कहाँ है ऑक्सीजन, यहाँ पर। प्रोडक्ट साइड में कहाँ है ऑक्सीजन, यहाँ पर। तो हम इस तरह से लिख सकते हैं कि number of moles of K C L O three जितने भी रहे होंगे उसका तीन गुना ऑक्सीजन रहा होगा यहाँ पर।
एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई
बोलो है कि नहीं, क्योंकि मोल्स कंजर्व हो गया तो mass conserve. Number of moles of O two into two, इतना समझ आ रहा है क्या?
यस।
पहले, हाँ, पहले ये पीओएसी अप्लाई करना आया, हाँ या ना में जवाब दो, है कि नहीं? अब इन तीनों से आप चाहो तो कोएफिशिएंट निकाल सकते हो वैसे भी, पर आपको बैलेंस करने की जरूरत नहीं है, इसी से आपका काम हो जाएगा। मतलब अगर आपको मास ऑफ KClO3 निकालना था तो मोल्स ऑफ KClO3 निकाल दो। अब मास ऑफ ऑक्सीजन दिया होगा तो यहाँ पुट कर दो मोल्स में बदल के, तो देखो KClO3 यहाँ मिल जाएगा। अगर उसने मास ऑफ KCl दिया होगा तो मोल्स में बदल के यहाँ रख दो, तो मोल्स ऑफ KClO3 मिल जाएगा। बताओ बताओ ये क्या कर रहे हैं हम लोग? हम एक का मोल्स निकाल रहे हैं जब दूसरे का मोल्स पता है, यही तो काम कर रहे हैं, बोलो यही तो काम कर रहे हैं, है कि नहीं? मतलब देखो यहाँ से मोल रेशियो मिल गया कि KClO3 और O2 का मोल रेशियो क्या है, टू इज टू थ्री है।
टू
क्या है ये, टू इज टू थ्री है,
बैलेंस भी करेंगे तो उतना ही आएगा।
है ना, टू इज टू थ्री है। तो यहाँ पर टू आएगा तो इसका क्वेश्चन टू बन जाएगा, है कि नहीं? और क्रॉस मल्टीप्लाई, और उसका थ्री, इसका थ्री बन जाएगा, उसका टू बन जाएगा, इसका थ्री बन जाएगा।
टू बन जाएगा।
बताओ ये तीन नीचे आएगा कि नहीं आएगा? मोल्स अपॉन Stoichiometric कोएफिशिएंट जैसा हो गया कि नहीं हो गया? बताओ इसको मोल कंसेप्ट में ले जाओ, ये तीन जब नीचे आएगा और दो जब नीचे आएगा तो ये नीचे जो नंबर आता है वो क्या होता है, Stoichiometric कोएफिशिएंट होता है। तो बैलेंस करने के बाद यहाँ पर क्या आएगा, टू आएगा, और यहाँ पर क्या आएगा, थ्री आएगा, तो यहाँ भी टू आ जाएगा।
टू आएगा, थ्री आएगा।
देखो अपने आप ये पता चल जा रहा है ना, ये बैलेंस करने का ही तो तरीका निकाल रहा हूं मैं इनडायरेक्टली। इतना समझ आया? ठीक है, हाँ हाँ, एक बार इस पर बेस मैं कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ, ठीक है ना, एक बार इसको कॉपी कर। Calcium carbonate was treated by a series of by a series of reagents so as to convert हाँ all of its carbon। देखो इंफॉर्मेशन जिसके बारे में दिया हो उसी पर पीओएसी लगाओ।
बस उसी के अंदर लगाना है।
मतलब शर्त तो ये है ना कि कंप्लीट कन्वर्जन हुआ हो, कंप्लीट कन्वर्जन हुआ हो। अरे पीओएसी सक्सेसफुली अप्लाई करने के लिए ये एक शर्त तो रखनी चाहिए ना, ये एक शर्त तो रखनी चाहिए ना कि वो एटम कंप्लीटली कन्वर्ट हुआ प्रोडक्ट में। बोलो है कि नहीं? हाँ, लैंग्वेज को पढ़ो, उसने क्या बोला, लैंग्वेज को पढ़ो क्या बोल रहा है। 27.6 gram potassium carbonate was treated by a series of reagent, बहुत सारे रिएजेंट डाले गए, पता नहीं क्या क्या डाला गया, ठीक है ना। So as to convert all of its carbon, ताकि इसके सभी कार्बन कन्वर्ट हो जाएं to a compound which is K two Z N three F E C N six का होल ट्वाइस कॉम्प्लेक्स, ऐसा एक कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए, समझ रहे हो? अब बताओ क्या इंफॉर्मेशन कंप्लीटली दी गई थी क्या? देखो भाई Stoichiometry तभी काम कर सकता है ना जब कंप्लीट रिएक्शन पता हो। बोलो हाँ या ना?
हाँ, पूरा रिएक्शन दिया हो, कौन कौन रिएक्शन डाला,
हाँ बोलो हाँ या ना, है ना। अब ये, अब ये देखो फाइनल प्रोडक्ट को देखो क्या बन रहा है, फाइनल प्रोडक्ट देखो क्या बन रहा है, ये बन रहा है।
कॉम्प्लेक्स
इनिशियल प्रोडक्ट क्या था बताओ, ये बन रहा है, इनिशियल प्रोडक्ट ये था, फाइनल प्रोडक्ट ये बन रहा है। तो बीच में भाई आयरन कैसे आया, बीच में ये नाइट्रोजन कैसे आया, ये जिंक कहाँ से आया, कुछ पता है क्या तुम्हें? कुछ पता है क्या तुम्हें?
तो रिएक्शन कैसे बैलेंस कर दोगे भाई? अच्छे अच्छे टीचर यहाँ पर ना टैम बोल जाएँगे, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो कि भाई इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यही पीओएसी का फायदा है। POAC does not want the entire reaction, POAC just wants initial क्या था, फाइनल क्या था, एंड ऑल्सो it wants कि आपको ये पता हो कि कंप्लीट कन्वर्जन हुआ है कि नहीं हुआ है, कौन सा एटम कंप्लीटली कन्वर्ट हुआ है ये भी पता होना जरूरी है। खैर तो ये देख लो, <clears throat> calculate the weight of its product, calculate weight of its product कि ये कितना प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ है। हाँ आप बताइए,
Number of moles of K2 carbon in K2 PO3 equal to number of moles of a carbon.
मेरे ख्याल से ये हो जाएगा, तुम करके दो, मुझे नहीं पता है, आंसर दो।
Carbon यहाँ कितना बारह है,
इस कंपाउंड का मोलर मास निकाल लेना ताकि आपको क्या निकालना पड़े, मास निकाल ले, है ना।
मास निकालना पड़ेगा।
तो मोलर मास आपको ये पता होना चाहिए ना, molar mass of potassium carbonate कितना था बताओ, पोटेशियम का कितना होता है बे? हाँ 138 है ना, पोटेशियम का कितना होता है 39, कार्बन का 12 और तीन इंटू सोलह अड़तालीस, ये जोड़ करके 138 तुमने बताया है ना। अच्छा, what is molar mass of ये compound, K two Z N three F E C N six का होल ट्वाइस।
F का होल टू
कोई बताएगा मुझे? जिंक का मास बता दो, एटॉमिक मास ऑफ जिंक कितना होता है? 65.3 है ना, ठीक है ना। और आयरन का, और आयरन का भी पता है तुम्हें, 56 है ना। हाँ तो ये पता ही है, तो आप सोचना क्या है, इसको सॉल्व कर लेना, इसको टोटल निकाल लो, टोटल 600 कुछ आएगा, 698 आएगा। चलो मैं बता ही देता हूँ, इसको चेक करोगे तो 698 आएगा। हाँ अब इसका आंसर दो, पीओएसी पढ़ाया है तो आंसर दो, किसने सॉल्व किया है? गुड कृतिका, कृतिका ट्वेल्थ भी मुझसे ही पढ़ रही हो क्या तुम? अच्छा फिर तो ठीक है भाई। जितने भी अपने बच्चे हैं भाई, हर साल के भांति इस साल भी रिजल्ट आने के बाद कृपया करके हमें अपने रिजल्ट ज़रूर बताएँ, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, आपकी हार हमारी हार है, आपकी जीत हमारी जीत है, है ना। So we will share it, we will share it all together, ठीक है ना, चाहे जीत हो चाहे हार हो। हर साल बच्चे बता देते हैं, कुछ फिर भी नहीं बताते हैं। तो भाई इस बार के लिस्ट में भाई 70-65 जो भी थे मेरे पास लिस्ट आई थी, बाद में कुछ पता चला सर वाले, सर के बच्चों से जो कॉमन हुआ करते थे उनके रिजल्ट के थ्रू मुझे पता चला। फिर ऐसा नहीं होना चाहिए, बता दिया करो, रिजल्ट अच्छा हो सकता है और होगा भी।
सबका आया क्या 11.6? जो भी है आगे का नहीं पता मुझे। हो गया नीचे, ओके, बहुत अच्छा। देखो भाई सबका ही हो जाना चाहिए अब तक तो। अगर हम पोटेशियम कार्बोनेट की बात करते हैं तो पोटेशियम कार्बोनेट बहुत सारे रिएक्शंस हो रहे हैं, ठीक है ना। रिएजेंट 1 डाला, रिएजेंट 2 डाला, जो भी आर वन डाला आपने, फिर आर टू डाल दिया, फिर ये आर थ्री डाल दिया, हाँ जो भी है आप आर एन तक ऐड करने के बाद फाइनल इस प्रोडक्ट पे पहुंचते हो, K two Z N three F E C N six का होल ट्वाइस।
Dash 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 F E C N C
नाउ <clears throat> किसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, कौन कंजर्व करा सकते हैं हम लोग? कार्बन को कंजर्व करा सकते हैं, कार्बन को कंजर्व करा सकते हैं, बोलो है कि नहीं। So we are going to apply P O A C, P O A C on carbon atom, on carbon atom.
C on carbon
अगर कार्बन एटम पर पी ओ ए सी लगा रहा हूँ तो मैं कैसे लिखूंगा कि जितने मोल्स ऑफ पोटेशियम कार्बोनेट रहेंगे उतने ही मोल्स ऑफ कार्बन भी रहेंगे, है ना। तो number of moles of potassium carbonate into 1 should be equals to, यहाँ कितने कार्बन है वो देख लो, number of moles of K two Z N three F E C N whole six का होल ट्वाइस, ठीक है ना, इन टू कितने कार्बन कितने हैं बताइए, कार्बन कितने हैं?
K two Z N into
बारह, बारह है गधे, छः बोल रहा है, छः बोल रहा है, पागल इंसान। कार्बन कितने, कार्बन की एटॉमिसिटी नहीं देख पा रहा है, कार्बन की एटॉमिसिटी नहीं देख पा रहा है। हाँ अब ये था 27.6 ग्राम और इसका मोलर मास कितना है 138,
एक सौ आठ ये बारह नीचे आ जाएगा।
ठीक है। और ये नंबर ऑफ मोल्स, इसके हमें मास पता लगाना है ना, तो गिवन मास पता है हमें नहीं, एक्स ग्राम है गिवन मास, और मोलर मास पता है कितना, छः सौ अट्ठानवे इंटू बारह, तो यहाँ से जो निकल के आएगा वो क्या आएगा, मास ऑफ कॉम्प्लेक्स ही तो निकल के आएगा, है ना।
मास पता मास मोलर मास पता है
27.6 बटे में 138, है ना, नीचे आएगा 12, ऊपर जाएगा 698।
बारह ऊपर आएगा सिक्स हंड्रेड।
कितना आ रहा है सॉल्व करके, जो भी है पॉइंट टू हो जाएगा ये, ठीक है, बताओ, तो पॉइंट सिक्स हो गया, 11.6 ग्राम। क्या सबको ये समझ आया? क्या पीओएसी का कंसेप्ट सबको समझ आ गया है?